momos का भारत में काफ़ी तेज़ी से प्रचलन बढ़ रहा है। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि यह बड़ी ही आसानी से कहीं पर भी रास्ते में खरीदा जा सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि momos आपके शरीर के लिए कितना बड़ा नुकसान होता है? momos बनाने में मैदे का इस्तेमाल किया जाता है, जो गेहूं के आटे से रिफाइंड तकनीक द्वारा तैयार किया जाता है। यह गेहूं का स्टार्ची पार्ट होता है। इसे बनाने के दौरान गेहूं का हाई फाइबर युक्त पार्ट निकालकर अलग कर दिया जाता है। फिर इसे एक्सोडिकार्बोनामाइड, क्लोरीन गैस, बेंजोइल पेरोक्साइड या किसी अन्य रसायन के माध्यम से ब्लीच किया जाता है। इन केमिकल्स में मौजूद होते हैं हानिकारक एलिमेंट जो शरीर में जाने के बाद पेनक्रियाज को बुरी तरह से नुकसान पहुंचाता है। तो चलिए जानते हैं momos खाने के नुकसान के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं कि सेहत के लिए किस तरह से नुकसानदायक हो सकता है। momos का सेवन सेहत पर अनेक तरह का दुष्प्रभाव डाल सकता है। इससे कब्ज, एसिडिटी, ब्लीचिंग आदि की समस्या हो जाती है। यह पेट के लिए भी अत्यंत नुकसानदायक होता है। इसमें प्रयोग किए जाने वाली सब्जियां बासी होती है या बहुत खराब गुणवत्ता के होते हैं। मोमो के मसाले में पत्ता गोभी का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें टैपवर्म होने की आशंका होती है। इसके अलावा यदि पत्ता गोभी को ठीक से पकाया न जाए तो टैपवर्म मोमो में रह जाता है। एक शोध में यह बात सामने आई है कि इसमें ज़रूरत से ज़्यादा मल होता है। इसमें मोनोसोडियम ग्लूटामेट होता है जो मोटापे को बढ़ावा देता है। इसके अलावा इसमें नर्वस डिसऑर्डर, अत्यधिक पसीना, छाती में दर्द, जी मचलना और घबराहट जैसी समस्या भी हो जाती है। कई अध्ययनों में ऐसा पाया गया है कि रोड साइड पर बिकने वाले मोमो के अंदर जो भरा जाता है उसमें ऐसे जानवरों का मांस डाला जाता है जो बीमारियों से ग्रस्त होकर मर जाते हैं। कभी-कभी ये बीमारियां इंसान के मृत्यु का भी जिम्मेदार हो जाता है। स्ट्रीट फूड बेचने वाले वेंडर अक्सर इस्तेमाल की जाने वाली सब्जियों को धोते भी नहीं हैं। मोमो के साथ मिलने वाली लाल मिर्च की चटनी को खाने से आपको पाइल्स की समस्या तक हो सकती है। बात अगर momos के साथ मिलने वाली मेयोनीज की करें तो इसमें मौजूद कैलोरी को अधिक मात्रा में खाने से आपका मोटापा बढ़ता है। मोमो को रिफाइंड आटे से बनाया जाता है, जिसमें कई तरह के रसायनों का यूज़ किया जाता है। यह रसायन अग्नाशय को नुकसान पहुंचाता है और मधुमेह का कारण बन सकता है। बहुत कम लोगों को यह बात पता होगी कि इससे हमारे शरीर की हड्डियां कमज़ोर होती हैं। तो ये था momos खाने के side effects. I hope आपको सारी बातें अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अगर आप भी momos खाते हैं तो प्लीज़ आप खाना बंद कर दीजिए। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हर जगह के momos ख़राब होते हैं, पर बहुत जगह ये ऐसा ही होता है। तो आप प्लीज़ momos खाना बंद कर दीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन सभी लोगों तक पहुंच सके जो momos का सेवन करते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे इस चैनल के साथ। धन्यवाद।